पहा, धनेवाद हो यश्वा, धनेवाद हो आवा परमेश्वर, धनेवाद हो यावे परमेश्वर, तु महान परमेश्वर है, तु पवीत्र परमेश्वर है, मेरे यश्व मसीहा, तु जगत का निर्मान करता, यहोवा परमेश्वर का इकलोता प्रिय पूत्र है, और मैं अपने आपको, मेरे सारे लोगों को, येश्व तेरे लहू में कवर करते हूँ, हमारे घर, परिवारों को, हमारे सारी चीजों को, जो भी हमारे जीवन के अंदर का समय है, वो सब येश्व मसी तेरे लहू में हम कवर करते हैं। मेरे मौमी को और हमारे सारे घर के वस्तुओं को, हमारे सारे फाइनाइंसे को, हमारे प्रेयर लाइफ को, हमारे आतमिक जीवन के हर एक हत्यार ये शु मसीहा, हम तेरे लहु से शुद्ध करते हैं, पवित्र करते हैं, हम अपने आपको तेरे हातों में समर्पित करते हैं तुझसे बड़ा हमारे लिए सामर्धी और कोई नहीं है परमेश्वर तुझसे बड़ा, हाललूया तेरे से बड़ा इस दुनिया में कोई ताकत नहीं है मेरे येश्वा इसके लिए मैं तुझे धन्यवाद करती हूँ तेरे से बड़ा येश्व मसिहा कोई नहीं है, हाललूया मेरे येश्वा तेरे से उन्चा कोई नहीं है, हाललूया, तेरे से उन्चा कोई नहीं है, हाललूया, रबा खाता ना खाहा, सियान तुखंबरा खासा, रेदा ना खाहा, बदिनी के रभियां तरा, मैंने येश्व मसीह, ये समय जो दुष्ट आत्मा के काम को अनुभो किया, वो काम डारेक्ली दुष्ट आत्मा ने नहीं किया है मेरे पर महिश्वर वो काम कोई आदमी या कोई आउरत ने या कोई बच्चा या कोई बुजूर्ग ने किया हुआ है और वो मनुश्य है वो पावर को लगा रहा है darkness power को मेरे उपर target कर रहा है मेरे लोगों के उपर या किसी के उपर भी यहाँ पर target कर रहा है लेकिन अब मैं ये जो प्रार्थना कर रही हूँ पीता ये मैं अपने लिए कर रही हूँ और साथ में मेरे खुदा ये प्रार्थना को जो सुनेंगे मेरे खुदा परमेश्वर अगर उनके उपर भी ऐसा कोई अंधेरे की ताकत लगाने वाला इंसान आक्रमन कर रहा होगा तो उनके लिए भी ये प्रार्थना सफलता लाएगी हाललूया मेरे येश्य मसीहा मैं तुझे धन्यवाद करती हूँ कि तु मेरा परमेश्वर है तु मेरा आबब पीता है हाललूया तु मेरा सर्वशक्तिमान परमेश्वर है तु कभी नहीं हारने वाला परमेश्वर है तु कभी नहीं हारने वाला परमेश्वर है हाललूया फादर मुझे नहीं मालूम परमेश्वर पास्टर्स लोगों को ये जादू टोना वालों लोगों ने कैसे सताया है क्या किया है क्या नहीं मुझे उसे परवा नहीं है वो उनकी ताकत और वो लोग उनके हिसाब किताब मुझे नहीं मालूम लेकिन मेरे पास जो हिसाब किताब है वो मुझे मालूम है और मैं उस हिसाब किताब के अनुसार, मैं येश्य मसी तेरे नाम से ये अंधेरे के ताकत के विरोध आ रही हूँ, रबाखा ला रहा, सियान दुखंबा रखा, इनके जादू टोना, इनकी मूर्ति पूजा, इनके सारे देवी देउताएं, जो भी लगा के वो मुझे ट्रा कि मैं नहीं मेरे येश्य मसीहा, तू मेरे अंधर चीवित है, और इसके लिए उनके नारियल तोड़ना, उनका बली बकरों का लहू बहाना, मेरे लिए कोई काम नहीं करेगा, हाललुया, मेरे येश्य मसीहा, वो उनकी देवी देउताएं, वो उनकी पूजा पाठ है, वो क्या सपोर्ट करते हैं, वो उनको मालुम, लेकिन मुझे क्या सपोर्ट करना है, मुझे क्या चाहिए, वो मेरा परमेश्य मैं तुछ से बोल रही हूँ, हाललुया, मुझे चाहिए मेरे खुदा परमेश्य कि तू इस अंधकार के जगत में से आक्रमन करने का जो हिसाब आक्रमन लगा रहा है, आदमी है, आवरत है, बच्चा है, बुद्धा है, बुजोर्ग है, बुड्टी है, मुझे मालुम ने कौन है, जो आक्रमन लगा रहा है, मैं उसको तेरे सामने लाती हूँ, हाललुया, तेरा वचन कहता है मेरे परमेश्य यशिया के किताब में 9 अंधकार जाता रहेगा, हाललुया, मेरे येशु मसीहा, तेरा वचन है ये, हाललुया, रबा खाला रखा, सियांतु खंबा रखा, सियांतु रा, संकट भरा अंधकार जाता रहेगा, ये दुष्ट के ताकत चलाने वाला, अंधकार जाता रहेगा, उसका मेरे साथ कोई भी वैलियू नहीं है, उसकी कोई ताल मेल मेरे साथ नहीं बैठता है अगर वो मुझ पर आक्रमन करता है, मैंने उसके उपर आक्रमन करना तो बनता ही है लॉड हललुया, अब ये युद्ध शुरू हो जाए खुदा तेरे स्वर्गदूत आजाद कर मेरे पीता, ये शुमसी के नाम से, मैं बिंती करती हूँ तेरे स्वर्गदूत आजाद कर और मेरे परमेश्वर जहाँ जहाँ क्या क्या छुपा के रखा है उनका ये अंधकार का ताकर बनाने के लिए, मुझे सताने के लिए, कहा कहा क्या क्या, खड़े में रखा है, पानी में रखा है समुंदर में डाला है या और कहीँ आकाश, पाकाल में से कुछ किया है, जहाड पेड पौदों के उपर कुछ लगाया है कोई कुछ खाया पिया है सब के अंदर से वो ताकत के शुरोत एश्यू मसी के नाम से बाहर निकला हर एक चीज में से मैं एश्यू के नाम से आग्या कर रही हो बाहर निकला मसी एश्यू के नाम से मैं आग्या कर रही हो बाहर निकला एश्यू मसी के नाम से बाहर निकल प्रभु एश्यू के नाम से मैं तुझे आग्या कर रही हूं बाहर निकल सब जगहों में से हर एक दुष्ट आत्मा का देरा बाहर निकलो किदर किदर है तुम लोग कौन सा कपड़ा में बांध के रखा है कौन सा मटके में बांध के रखा है कौन सा चीज किदर रखा है सब जगह से बाहर निकलो इकटे हो जाओ एश्यू मसी के नाम से मैं आग्या कर रही हूँ इकटे हो जाओ सब डारेक्शन्स में से बाहर निकलो किदर किदर है तुम लोग एश्यू मसी के नाम से आग्या कर रही हूँ बाहर निकलो एश्यू के नाम से इकठे हो जाओ हर एक दुष्टात्मा कहा कहा से तुमको क्या क्या लगा के लाया है सब जगा से बाहर निकलो एश्यू के नाम से बाहर निकलो एश्यू के नाम से बाहर निकलो और अब मैं तुमको बांध रही हूँ एश्यू मस्य के नाम से तुमको बांध रही हो और तुम्हारे ओपर एश्यू के नाम से नरक की आग लगा रही हो जल के भास्म हो जाओ रिदाना का से के रिबाताना का सियान तुखंबरा का सा खुदान तखंबको शेके बिताना का अला रासा रते निका नमर रोखो, शेकरी भी रखता ना कहा, सियान तु खंबर रहा, रिदा ना कहा, बाशे की आम बो रोखो सा, ये कोई भी हो, मेरे को मतलब नहीं है, तु को नहीं है, तु क्या है, I don't care, I destroy your powers in the name of Jesus Christ, रदे निका नमर रोखो, शेकर बर्रका, रियान तु खंबर रखा, शेयान तु खंबर रखा, तु मेरे तक पहुंचने का जो चैनल बनाया है, एश्यू के नाम से उसे मैं नर्ग की आग लगा के जला देती हूँ, जल एश्यू के नाम से, डिस्पाई हो जाओ एश्यू के नाम से, कितने दिनों से तुने ये कारेकरम मेरे विरोध बनाया है, वो सब तिनों के तेरे फास्टिंग प्रेयर्स, तेरे सारे चैन्टिंग्स, तेरे सारे खून के बलिदांग, मैं एश्यू के नाम से कैंसल, ब्रेक और डिस्ट्रॉइ कर देती हूँ, कितने सालों से पारी महनत मैं destroy कर देती हूं तेरे अंदर तू क्या समझता है तू क्या समझता है तेरा नाक में से श्वास अगर निकाल दिया जाएगा तू गिर पड़ेगा नीचे और तू अभी जो मुझे परिशान करने के लिए समय लगा रहा है वो समय तू तेरे दोष्ट के ताकत से लगा रहा है वो ताकत को मैंने मुकाबला कर दिया है ना खून से ना मास से मेरा युद्ध है जो मेरा युद्ध है वो मैंने कर दिया है रिबा खाला रखा शेके रिबा रखा सियान तूरा रिदा ना कहा शेके रिबी रिखता ना कहा सा कौन से प्रहर में तूने कौन सी जादुर्टोना की है, जिसके कारण तो ये ताकत लेके मुझे डराने के लिए आता है, आज वो ताकत को मैं एश्य के नाम से कुछल रही हूँ, कुछल एश्य के नाम से मेरे पैरों के नीचे मैं डिस्ट्रॉय कर देती हूँ, रिगामना खाह, शिखारा बहासा, क्या है ते जादुर्टोना की से मेरे तरफ खोल के रखा है, एश्य के नाम से बंद हो जाओ, सब अपने मुझे को बंद करो एश्य के नाम से, और अपनी दिशाओं को फेर दो मेरी तरफ से, गेड आउट, अपने डारेक्शन्स घुमा दो, मेरे पास तुम लोगों का डारेक्शन्स नहीं चलेगा, एश्य के नाम से ये अंधेरे का फाइदा उठाने की कोशिश नहीं करना, ये अंधेरे के अंदर एक इंसान रहता है, जिसका नाम येश् का नाम से, कॉंसे टाइमिंग को सेट किया गया है मेरे उपर, कोई भी अंधेकार की ताकत लगाने का, वो timing को, वो setting को, कितने लोग उसके अंदर involved है, वो setting के अंदर, वो सब को, मैं एश के नाम से पिता बिंती करती हूँ, स्वर्गदूत भेज और arrest कर ले, arrest them, Lord, arrest them, जंजीरों से उनको जखड ले, ये श्वा के नाम से पिता, स्वर्गदूत को अग्या कर, उनके पैरों को जखड ले, उनके जबान को जखड ले, उनके दिलों दिमाग को जखड ले, और सब जगह से उनके plans fail कर दे, हैललुया, रबा खाता ना कहा, सियान तुखंबरो, मेरे खुदा परमेश्वर, उनकी दादा गिरी, रात के समय में उठती है, क्योंकि वो उनका समय है, लेकिन म मेरे लिए वो समय नहीं है, मेरे लिए मेरा परमेश्वर का बड़ा उजियाला है, हाललुया, मेरे उपर घोर अंधकार से भरा हूँ अमृत्यों का देश नहीं है, मैं वो देश की नहीं हो, मेरे उपर जोती चमकी है, और मैं अंधेरे में चमकने वाली जोती के साथ हूँ मुझ पर येश्य मसीहाथ चमक रहा है शैतान तू अपना हाथ हटा ले मेरे उपर से शैतान ये फ्लैट के उपर से तिरा हाथ हटा ले ये पैसेज के उपर से तिरा हाथ हटा ले ये पैसेज, ये बिल्डिंग के अंदर हमारा ठिकाना के उपर से तिरा हाथ हटा ले, चल हट यहाँ से, ये रात हो कि दिन हो, इसके अंदर तिरा कोई राज्य नहीं चलेगा, क्योंकि तेरे राज्य की मैं नहीं हूँ, ये शुके नाम से मैं तुझे बोल रही हूँ, मेरे स तुझे याद दिला देती हूँ, रवलेशन प्रकाशित वाक्य के किताब में लिखा है, जब स्वर्ग में एक बड़ा सा युद्ध छेड़ गया था, तब माइकल, जो मिखाईल एंजल था, स्वर्गदूत है मेरे परमेश्वर का, उसने शैतान तुझे गिरा दिया है, याने तेरी ताकत मैंने देख ली है, हललुया, अभी भी मेरे लिए जो परमेश्वर का स्वर्गदूत है, वो तेरे सारे चेलों को गिरा देगा, याद रखना, मेरे स्वर्गदूत भारी है, तेरे से ज्यादा भारी है, इसके लिए तु अपना हाथ हटा दे, तेरे नहीं हटाया, मैं परमेश्वर से बिंती करूंगी, उसके स्वर्गत तो तेरे चेलों को पकड़ लेंगे, बुरी तरह से वो तेरे चेलों का हालत खराब कर देंगे, याद रखना, तेरे सारे आत्माओं का भी वो हालत खराब कर देंगे, तो तेरी सेना को ले, और तेरे चे के नाम से तुम रुत्यों के देश में रहने वालों पर कुछ कर सकता है, प्रकाश में आए हुए लोगों के उपर नहीं, तेरे जूट को मैं इश्य के नाम से लाथ मार के उड़ा देती हूँ, get out, in the name of Jesus, I command you, तेरे पास पावर है, मेरे पास भी पावर है, ये पावर की भा मैं बोल रही हूँ, तो सुन ले, और वटक यहां से, get out, in the name of Jesus, I command you, मेरे ये येश्य मसीहा तेरे नाम से में बिंती करती हूँ, यहां पर परमेश्वर, तेरे पवित्र आग बढ़ा दे, यहां पर परमेश्वर, तेरे पवित्र आग को ऐसा बढ़ा दे, कि ये ये लोग जो परमेश्वर पिता, दुष्ट आत्माओं को लेकर इतना घमेंड दिखा रहे हैं, कि वो उनको लगता है, उनके बाप का राज्य आ गया है, हललुया, नहीं, नहीं, इतना असान नहीं है, हललुया, इसलिए मेरे परमेश्वर, उनके ये होश हवाश उड़ाने के लिए अभी परमेश्वर, तेरी आग जला दे, मेरे येश्वा, तेरी आग जला दे, और बता दे, कि यहाँ पर दूसरा बाप रहता है, जिसका नाम येहोवा है, हललुया, मेरे येश्वा, तु मेरा आबा पीता, तु मेरा सर्व शक्तिमान परमेश्वर, तेरा जल्वा दिखा अब पीता तू मेरा परमेश्वर है तू मेरा बाप है तू तेरी ताकत दिखा दे हललुया अब पार बाप है तू मेरा परमेश्वर उनके हाथ हाट मेरे हरे एक समय में से उनके हाथ हटा दे उनकी भाशाओं में कन्फियूशन ला उनके सारे दिलों दिमाग में कन्फियूशन ला और परमेश्वर उनके सारे पैरों को भटका दे उनको यहां से दोडा दे येश्वा के नाम से बिंती करती हूँ पिता मेरे येशु मसीहा मैं इन लोगों से डरती नहीं हूँ क्योंकि मेरा परमेश्वर मेरे साथ है और मेरा परमेश्वर जो करेगा वो सर्वत कुरुष्ट है इसके लिए ये लोगों को मेरी ताकत को देखने की जरूरत है इसके लिए तु तु ताकत दिखा दे मेरे येश्युआ इनको तेरी ताकत को देखना चाहिए पिता क्योंकि इन्हों ने सिर्फ इनके बाप की ताकत देखी है मेरे बाप की ताकत अभी तक नहीं देखी है इसके लिए मेरे पिता मैं तुछ से बिंती करती हूँ कि तू अपनी ताकत यहाँ पर परमेश्वर तेरे आत्मा के दुआरत दिखा दे ताकि यहाँ पर परमेश्वर पूरी तरह से यह सैटिसफेक्शन हो जाए कि यहाँ पर एक बाप बहुत ज़्यादा जबरदस्त है उसका नाम यहोवा है हाललुया उसका नाम यहोवा है मेरे परमेश्वर तेरा वचन महान है तेरा वचन सबसे अच्छा है सबसे प्यारा है और वो वचन तलवार है मेरे लिए और वो वचन प्रान शरीर आत्मा को भेद कर जाता है और मैं इन लोगों के उपर वो वचन को मार रही हूँ इन लोगों के प्रान आत्मा शरीर को छेद कर ये वचन आगे बढ़ेगा मेरे येश्यू के नाम से मैं बोलती हूँ जितने हत्यार मेरे हानी के लिए बनाए जाएंगे उन में से कोई सफल ना होगा जो लोग मुद्दै होकर मुझ परनालिश करेंगे उन सबों से मैं जीत जाओंगी हाललुया मेरी जीत को मैं क्लेम करती हूँ मसी एश्यू के नाम से मैं क्लेम करती हूँ मेरे परमेश्वर तेरे स्वरगदूद ये वचन को उठाए और मेरे लिए उनके साथ युद्ध करें उन्होंने जो हत्यार मेरे लिए बनाए है वो सब हत्यार, हाललुया, ऐसा तमाचा मार दे उसके ओपर के बस रे बस, कि वो हत्यार नहीं रहेगा, वो लल्लू पंजू बन के भागने लगेगा, हाललुया, मेरे परमेश्वर, आज तो ये काम हो जाना है, हाललुया, आज तो ये काम हो जाना है, मेरे येश्य मसीहा मैं तुझे धन्यवाद करती हूँ कि तुझ पर विश्वास करने का मुझे एक अच्छा समय मिला है तैंक यू लॉड तैंक यू ये शैतां की आत्माओं के साथ युद्ध करने के लिए मेरे लिए परमेश्वर तेरे पास्वर्ग दूद खड़े हैं हाललुया धन्यवाद परमेश्वर रो बर रखसियां तुखंबर रखो रेखिया लर रहस्वर मेरे परमेश्वर मुझे फिजिकली रिजल्ट्स बता परमेश्वर कि उनकी हालत तुन्हें खराब कर दी है मुझे फिजिकली बता परमेश्वर हाललुया क्योंकि तेरा वच्चन कहता है तो दुष्टों का अंत अपनी आखों से देखेगा हाललुया तो अपनी दुष्टी से देखेगा दुष्ट के अंत को हाललुया कितना मज़ेदार वो समय है ये मज़ेदार समय तो जरूर मुझे दिखा खुदा ताकि मैं आनंद कर सकूँ कि शत्रू की ताकत हार गई और मेरी ताकत जीत गई हाललुया रबा खता न कहा सियान तो खंबरो शेकिरियान तो खासा धन्यवाद करती हूँ मेरे खुदा मेरे परमेश्वर मैं ये बात को एक और आगे बढ़ाना चाहती हूँ खुदा कि ये लोगों को जैसा परमेश्वर पिता विश्वास है कि उनका शैतान का आत्मा उनको बहुत कुछ कराके दे सकता है तो वो उतना ही पावरफुल है उनका विश्वास कितना कमजोर है वो भी उनको बता दे हाललूया रिबा खाला रहा सियान तुखंबर रखा सेकरी बीरियान तरखा मेरे ये शुमसिया उनको बताने की जरूरत है मेरे खुदा तेरा चुप रहना काम नहीं करेगा पिता तुझे उनको बताने की जरूरत है मेरे परमेश्वा कि तू पावरफुल है मेरे अंदर तू मेरे अंदर सामर्थी है वो मुझे एक औरत समझते है और ऐसा समझते है कि ये ललू पंजू है हैललूया नहीं मेरे खुदा, मेरे अंदर जो है, वो येशु मसीहा है, और वो चक्तान है, जिसके उपर कोई टक्राएगा, तो चक्तान चूर हो जाएगा, और जिसके उपर ये चक्तान गिर जाएगा, वो नाश हो जाएगा, मैं उनके उपर आज गिरती हूँ, और उनको नाश करती ह क्योंकि ये चक्तान है, मेरा येश्य मसीहा मेरे अंदर है, हललुया, अब मैं उनके ओपर ऐसे आक्रमन लगाती हूं कुदा, कि वो नाश होना है, और वो बूरी तरह से घायल होकर यहां से भाग जाना है, मेरे येश्य मसीहा उनके दम तोड़ देना है, हललुया, उनके ताक या ये बिलडिंग के लिए कोई ऐसा प्रियार बनाने का काम करने वाला इंसान, कोई भी हो मेरे खुदा, उससे मेरे को लेना देना नहीं है, ऐसा परमेश्य तो उसके ओपर जपट जा, कि उसको पता चले कि वो मृत्यू के देश में रहने वाला है, और मैं प्रकाश के र कि वो समझ जाए कि मैं जो प्रकाश की संतान हूँ वो अंधेरे को हिला सकता है। यह बिल्डिंग के बाहर से कोई आक्रमन लगा रहा है। जो पावर के हत्यार है वो सारे पावर उनके सामने तोड़ फोड़ कर दे। उनकी ही आखों के सामने तोड़ फोड़ कर दे। स्वरगदूत उनको आग्या कर मेरे परमेश्वर उनका जो ठीपाया हुआ पराक्रम करने वाला शक्ती है वो ऐसा उनको तमाशा करके बता दे कि वो काम नहीं कर रहा है। टेरी महिमा को दिखा दे ख़दा, तेरी महिमा को देखने की जरुरत है मरे यश्वा उनको लगता है अमावसिया आएगा पुर्दी माँ आएगा जादुटोणा करेंगे और आक्रमन करेंगे वेरी गोड़ बराबर सोचा तुम लोगों ने और मैं भी सोचके रखा त जाद ही दूँगी, कि चलो परमेश्वर, आप आक्रमन करो, कमान, रीबाखा लारा, सियान तुकंबरा, रेदा न कहाबा, शेखरी बेरेखती न कहाब, सियान तुरा, ये चांद और सूरज मेरे बाप ने बनाया है, ओके, ये आसमान मेरे बाप का है, हाँ, उदर से ताकत लाके, तुम लोग मेरे को डराने की कोशिश कर रहे, पागल इंसान, तुझे मैं बता दू, कि वो मेरा परमेश्वर है, जो स्वर्ग के सिहासन में बैठा हुआ है, समझा, इसके लिए तेरे जो पावर्स है, उसके पैरों के नीचे बैठते है, हाँ, इसके लिए वो पावर्स मेरे उपर लगाने की कोशिश मत कर, तेरी बहुत बेईज़ती हो जाएगी, याद रखना मेरी बात को, तु बहुत बड़ा तमाशा बन जाएगा, तु लोगो रखासा, यहाँ पर एक इंसान नहीं रहता है, यहाँ पर मेरा येश्य मसी रहता है, और उसके साथ करोडो स्वर्गदूत है, क्या समझा, उसके साथ कौन है, करोडो स्वर्गदूत, और वो सारे स्वर्गदूत हमारे साथ है, समझा, तो यहाँ पर हम लोग अकेले नहीं हैं तेरे हात पाऊ को तोड़ देने का सामोर्थ रखता है स्वरքर गदूत समझा क्या तू कोई प्लान मत कर मेरे विरोध में यहां पर हम अकेले नहीं है हमारे साथ परमेश्वर का आत्मा है और हमारे साथ स्वर्गदूत है और वो खाली नहीं है भरपुर भरे हुए शैतानी ताकतों तुमको तोड़ने की ताकत रखने वाले लोग है समझा चल हट अभी मेरे रास्ते से इसके बाद अगर तुने यहाँ पर कुछ किया तो याद रखना तेरा तो प्त्यानाश करूंगी ही मैं पूरी तरह से लेकिन इतने बेज़त ही करूंगी कि तुझे मूँ दिखाने का तुक कही पर नहीं जाएगा याद रखना याद रखना अगला समय तेरे लिए नहीं है मेरे जीवन के अंदर आके कुछ करने का तेरे पास अधिकार नहीं है तेरा अधिकार मैं छीन लेती हो इश्चू के नाम से क्या अधिकार मिला है तुझे मेरे उपर आक्रमन लगाने का वो सब legal grounds इश्चू के नाम से मैं cancel करती हो break करती हो destroy करती हो तू अगर ऐसा सोच रहा है कि मैं मरू या जीओ मैं अक्रमन करूंगा तो मर जाना ही सोच ले तू क्योंकि तू मेरे उपर और कुछ नहीं कर सकता है ये बात को अच्छे से ध्यान दे ओके, now get out from here यहाँ पे तेरा तमाशा मत बना, get out ना रात का समय तेरा है, ना दिन का समय तेरा है ना दुपैर का समय तेरा है, ना शाम का समय तेरा है तेरा राज्य तेरा अलग है, मेरा राज्य अलग है तू मेरे राज्य के अंदर घुस कर कुछ करने की कोशिश करेगा मेरा स्वर्गा तो तुझे फटकार देगा, याद रखना तुझे फटकार देगा तु बेकार में अपना तमाशा मत बना, get out, रात के अंधेरे में बैट कर तु मेरे विरोध आने की कोशिश मत कर, एश्यू के नाम से मैं तुझे आग्या करती हो, एश्यू के नाम से, शरम से जुका दिया जाएगा तू, रबा खता ना खा, सिखा रबा हा, शेकर बेरे खास यह मत समझ मेरे पास कौन सा हतियार है, यह मत समझ मैं क्या कर सकती हो, यह याद रख मेरा परमेश्वर क्या कर सकता है, यह याद रख मेरा परमेश्वर का हाथ मेरे उपर है, यह बहुत है तरे लिए, समझा, मेरे पास वो कुछ नहीं है तिरको करने के लिए, मेरे पास नह यह बिल्डिंग के अंदर आके तु तमाशा करने के ज़रूरत नहीं है कहां से आता है तु क्या बक्रा और क्या बली मार के आता है get out in the name of Jesus I command you लोग निखाली दर से एश्य के नाम से तुझे मैं बैस्त कर देती हूं तेरे सारे हत्यार को निकाल यहां से अब निकल जाए आसे तेरे मंतर तंतर श्राप निखाल यहां से साड़े 11 बजे का timing मत देखते बैठ एक बजे का timing मत देखते बैठ रात के 3 बजे का, 4 बजे का timing तेरे लिए नहीं है मेरे घर के सामने तमाशा मत कर ये timing में एश्य के नाम से मैं तुझे आग्या करती हो Get out in the name of Jesus Christ एश्यू के नाम से मैं तुझे आग्या दे रही हूँ, निखल यहां से एश्यू के नाम से, अभी के अभी निकल यहां से, जल्दी निकल, निकल, तेरे सारे हत्यार मेरे उपर से हटा दे, हटा दे एश्यू के नाम से तुझे आग्या कर रही हूँ, मैं, आग्या कर रही हो, हटा तेरे हत्यार मेरे उपर से, एश्य के नाम से, निखाल एश्य के नाम से, मेरे उपर लगाए हुए सारे तेरे हत्यार, हटा दे, निखाल एश्य के नाम से, निखाल, मेरे फ्लैट के उपर लगाए हत्यार, मेरे जीवन के उपर लगाए हत्यार, get out, तेरा क्या हक बनता है मुझ पर हत्यार लगाने का तेरे बाप के राज की नहीं हूं मैं get out in the name of Jesus अंधेरे के ताकत लेकर आने वाले शक्तिया get out get out get out get out जल्दे भार जा यहां से नहीं तो मैं आग लगा दूंगे तेरे उपर एश्य के नाम से जो हूल्ट़ के ऊपर मैं इश्य के नाम से नर्क्यांग लगा देती हूं वह अल्टर मैं तोड़ देती вкус You के नाम से जो देविध देवताओं को मान कर तो यहां शक्ति लाता है पूजा पाच कर लाता है इश्य के नाम से उसे रुप्योक करती हूं Now एश्यू के नाम से तुझे तोड़ देती हूँ Get out in the name of Jesus मेरे परमेशर हर एक हकेम जो मुझ पर वार लगा रहा है एश्यू के नाम से उसके अपर नर्ट क्याब लगा देती हूँ जलो एश्यू के नाम से जलो एश्यू के नाम से हर एक समय के अंदर वो जहाँ जहाँ मेरे बारे में कुछ भी करने के सोचेगा उसके उपर नर्ट की आग चड़ जाएगी एश्यू के नाम से नर्ट की आग चड़ जाएगी मसी एश्यू के नाम से अभिकार लेकर तेरे को मैं नर्ग की आग बेड जला रही हो जले शिक नाम से जले शिक नाम से जला रही हो जलो इशिक नाम से जलो इशिक के नाम से जितना भी शक्ति का काम यहाँ पर हो रहा है। जितना भी दुष्ट आत्मा के शक्तियों का काम यहाँ पर हो रहा है। सब जगा पर आग लग जाए। नर्ग की आग लग जाए। हर एक इंसान जो वो शक्तियों को सोर्स बना रहा है एशिक के नाम से उसके अंदर नर्ग की आग लगा देती हूँ मैं। जल एशिक के नाम से एशिक के नाम से तुझे जला रही हूँ मैं। पिता मेरे लिए प्रेयर सपोर्ट करने वाले इंटरसेसर्स को पिता जगा और उनको मेरे लिए परमेश्वर प्रार्तना के सपोर्ट देने के लिए परमेश्वर उनके आत्मा में परमेश्वर स्टोर कर उनको पवित्रात्मा के अभिशेक से भर दे और वो मेरे लिए प्रा करने के लिए मेरे यश्यू के नाम से मुझे सहायता करने वाले लोगों को अज़ाद कर मेरे परमेश्यूर मेरे सहायता करने वाले लोगों को अज़ाद कर मेरे यश्यूर और रबा खाताना का हासियान तुखंबर रखा सेके रे तेरे गाताना का हासियान तुरा यहां पर प खेल तमाशा कर रहे खुदा परमेश्वार, वो तेरे पावर को अजमार रहे खुदा, कि तू कुछ कर सकता है कि नहीं, वो खेल तमाशा में उनका ऐसा उधाड मार खुदा, कि वो सब जगह से तुट कर गिर जाएंगे, और उनको पता चलेगा, नहीं नहीं, ये खेल पार दे मेरे परमेश्वर कि वो समझ है कि यह पावर अजमाने वाली चीज नहीं है हालेलूया रब एक तिना कहा सियान तुखंबर रखा सेकरी बेरिक का सियान तुरा उन्होंने मुझे शरम से जुकाने के लिए पिता मेरे अपर टार्गेट लगाया है उन्होंने मेरी निं यह पाञिए उनकी तरफ जाने के लिए उनको लोकेट करने के लिए और उनके हाथों से हम को छुडाने के लिए तेरे स्वरगत तुखंगो मैं तुझसे बिनति करती हुं यहवे परमेश्वर मेरे परमेश्वर प्रोफेट्स एंजल्स और परमेश्वर पिता अपोस्टल सब को परमेश्वर मेरे लिए पिता प्राथ ना करने के लिए जगा और परमेश्वर ये शैतान की ताकतों को गिराने के लिए परमेश्वर आज दो परमेश्वर हम सब को मिल कर पिता ये शैतान की ताकट को गिराने का परमेश्वर समूर्थ दे दे रबा खाता ना कहा सियान तु खंबर रखा से करे बेरे खाता ना कहा सियान तु रा मेरे परमेश्वर प्रेयर वारियोस को आज़ाद कर मेरे खुदा हमारे लिए प्राथ ना करने के लिए आज़ाद कर मेरे यश्यूआ, ओ मेरे खुदा, तुने कहा है, तेरे लिए मैंने रिजर्व करके रखा है लोगों को, मेरे परमेश्यूआ, मेरे लिए जो रिजर्व करके रखा है, यह समय कि लोगों को तु आज़ाद कर, रिबा ना कहा, शेखेरे बेरे खता ना कहा, सियान तुकंबर रखास्ता, रेदा ना कहा, सेखेरे बेरे खता ना कहा, सियान तुरा, वो सारा शेटान का प्रिंसिपालिटी, पावर्स, वो शेटान के शडियांत्र, वो ब्लडशेड, मर्डर, रेप, थैफ्ट, रॉबरी, य जो वो अक्रमन परमेश्वर, उनके ओपर परमेश्वर तेले स्वर्गत दूद से अक्रमन हो जाए, और उनके हातों से हमारे नामों को छुड़ा लिया जाए, हर एक शमशान घाट के आत्माउन को एश्यू के नाम से अर्रेस्ट कर दिया जाए, हर एक चार्म, फेटिशस, अरेस्ट कर दिये जाए, एश्यू के नाम से अरेस्ट हो जाए, हर एक वहिकल्स जो हमारा पीछा करते हैं, अरेस्ट कर दिये जाए, एश्यू के नाम से सेटनिक वहिकल्स अरेस्ट कर दिये जाए, अरेस्ट कर दिये जाए, और उनके सारे हत्यार तोड दिये जाए, उनके सा पावर को अज्माने के लिए पिता आज ये परमेश्वर समय लिया है अंधकार के शक्ति को चलाने वालों ने पिता ये अज्माने के समय में ही तू ऐसा जल्वा दिखा दे कि वो अज्माना ही भूल जाएंगे हाललुया वो सोचने लगेंगे काश हमने ये किया ही ना होता मेरे परमेश्वर शैतान के प्यार कर जलाने वाले लोगों को परमेश्वर तेरे हाथों में देती हो तेरे स्वार गदूद से फटकारने के लिए मारने के लिए पिता मैं तेरे हाथों में देती हूँ, रबा खता न कहा, सियान कुखंबर खते केरे भी रिगाता न कहा, मेरे परमेशन, मैं तुझसे बिंदी करती हूँ, उनके घर, परिवार के अंदर से, उन्होंने जितना भी समय शैतान को दिया है, ये शडियंत्र करने के लिए, वो सारा समय मैं एश्यों अर्रेस्ट करती हूँ मैं, अर्रेस्ट करती हूँ और तोड़ देती हूँ, और एश्यों के नाव से मैं उसे कुछल देती हूँ, जला के डेस्ट्रॉय कर देती हूँ, अब वो पलट कर देखेंगे, तो वो देखेंगे कि कुछ भी नहीं रहा है, हाललुया, उनके लिए कुछ भी नहीं रहा है हाललूया वो पलट कर देखेंगे कि उनको ताकत देने वाले जो चीजे थे वो सब नाश हो गए है हाललूया जो प्रार्टना में मैंने किया परमेश्वर वो सब कुछ पूरा कर मेरे खुदा ओ मेरे येश्वा शैतान का आत्मा भाग गया यहां से मेरे खुदा वो हकीम यहां से भाग गया मेरे आबा पीता अब वो अगला समय पकड़ने की कोशिश करेगा तो शैतान के आत्मा के चलाने वाले वो अगला समय मेरे येश्वा स्वर्गदूत लगा दे वहाँ पर मेरे आभब पीता स्वरगदुत लगा दे उसके उपर और जखण दे उसको जनजीर से बांद दे उसको रिवाखला रखा, सिखर बहा, शेकर बेर खताना कहा, सियान्तुरा और मेरे परमेश्वर उसको तब तक नहीं छोड़ना जब तक वो परमेश्वर येश्वा को ग्रहन ना करे मेरे खुदा वो जंजीर में ऐसा बांदे उसको कि वो तब तक छुटकारा नहीं पाएगा जब तक वो येश्व मसी को धार करता ग्रहन ना करे ओ, अबबा पीता, थांग्यू, कितने लोग है वो लोग, कितने लोग है, हलल्लुईय, वो सब को स्वरगदूद भेज कर मेरे परमेश्वर, मेरे खुदा अर्रेस्ट कर ले, arrest कर वो लोगों को arrest कर वो लोगों को स्वर्गदूद भेज मेरे परमेश्वर येश्य के नाम से बिंती करते हूं स्वर्गदूद उनको locate करने दे, arrest करने दे उनको और ऐसा जंजीर बांध है उनके उपर कि वो जब तक येश्य मसी के साने घुटना ना टेक दे उद्धार करता उसको ग्रहन ना कर ले वो छुटेंगे नहीं हैललूया, ओ मेरे येश्य मसीहा बहुती ब्यूटिफल काम तुने किया है धन्यवाद करती हूं मेरे खुदा, और रिबा खाता ना कहा सियान तुखंबर रखा, सिखेरे बेरे खाता ना कहा रबेंटी खंबर रखा, सिखेरे बेरे खाता ना कहा सियान तु रख मेरे येश्य मसीहा मैं तुझ से बिंती करती हूं ये आगे का समय और भी ज्यादा मैं तेरी सहायता मांग रही हूं ये आगे के समय में मैं पूरी तरह से उन लोगों को घुटने के उपर रेंगते हुए देखना चाहती हूँ हाललुया वो मैं घुटने के उपर उनको रेंगते हुए देखना चाहती हूँ मेरे येश्वा तेरा सामर्थ बढ़ाने की मैं तुछ से बिंती कर रही हूँ अभी वो यहां से निकल गया क्योंकि मुझे नहीं मालूम मेरे परमेश्वर वो कौन इंसान है क्या करने के लिए यहां पर क्या प्लान से था लेकिन वो यहां से चला गया है उसका पीछा करने वाले स्वर्गदूद भेज दे खुदा उसका पीछा कर खुदा और उसको अर्रेस्ट कर येश्वा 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 उसको अर्रेस्ट कर जाने वाले उसके टांगों को arrest कर और वो हकीम जो उसको power देता है वो power देने वाले को भी arrest कर येश्वा तेरे नाम से बिंती करती हो arrest कर arrest कर स्वर्गदोत को भेज और arrest कर भागने मत दे उनको उनको भागने मत दे वो सिर्थ ये जग़ छोड़ के भाग सकते हैं लेकिन उनका पीछा मेरा परमेश्वर करेगा और उनको अर्रेस्ट कर मेरे खुदा उनको अर्रेस्ट कर उनको सकर दंड से बांद दे खुदा उनको सकर दंड से बांद दे येशु, मैं आप से बिंदी करती हूँ, आप पीता, जंजीरों से जखड दे उनको, जंजीरों से जखड दे उनको, जंजीरों से जखड दे, और ऐसा जखड दे मेरे खुदा, कि वो जब तक घुटना ना टेके येशु के सामने, वो आज़ाद नहीं हो मेरे यश्वा तेरा गवर होने दे, तेरे नाम को उन्चा कर मेरे खुदा, तेरे नाम को उन्चा कर मेरे यश्वा, तेरे नाम को उन्चा कर मेरे खुदा पर मेश्वा, ऐसा जखड ले उनको खुदा, मेरे खुदा, एक भी इंसान बचना नहीं चाहिए, एक भी बच्चा, बुज़र्ग, बुद्दा, बुड्डी, कोई भी ओ, बचना नहीं चाहिए, सब को पकड़, जखड़ ले, जखड़ ले, तेरे स्वर्गदूद भेज, और जखड़ ले, मेरे परमेश्वर, तेरे स्वर्गदूद को भेज, और जखड़ उनको, जंजीर से बांध ले उनको बांध ले उनको बांध ले लोकेट कर उनको और बांध ले और अभी मेरे परमेश्वर उन्होंने जितना भी हत्यार बनाया है खुदा जितना भी गाड के रखा है कहा कहा क्या क्या जलाया क्या क्या भूका जो जो मिट्टी और जो पैसा लगाया जो प्रकास से उन्होंने जो शड्ययंद है के लिए सब कुछ मेनद लगाया है सब जगह से उनको fail कर दे fail कर दे खुदा disconnect कर दे उनको disconnect कर दे तेरे सवर्ग दूत को आग्या कर मेरे खुदा कि वो disconnect करने के लिए वो लोकेट करें, वो सब जगह को लोकेट करें, कहां कहां पर उनका क्या क्या आना जाना है, सब लोकेट करें, और उनके सारे पावर्स वहां से डिस्ट्रॉई कर दिया जाएं वो लोकेट करें, कहां पर उनका क्या आना estar उनका करें जाएं परमेश्वर उनके कोई हत्यार कामियाब नहीं होंगे धन्यवाद करती हूँ मेरे परमेश्वर तिरा वचन कहता है जो प्रकाश के हत्यार है वो सफलता पाएंगे धन्यवाद है मेरे परमेश्वर की सफलता के हत्यार प्रकाश है मेरे येश्वा और वो प्रकाश उनके पास नहीं है इसके लिए मैं तुझे बहुत बड़ा धन्यवाद करती हूं खुदा कि मैंने जो हत्यार यूस किया है वो प्रकाश का है और वो प्रबल हो चुका है हाललूया धन्यवाद करती हूं पिता वो हत्यार प्रबल हो चुका है हाललूया मेरे परमेश और मेरा हत्यार प्र से हाललुया तुने लोहा बनाया है तो लोहा तोडने वाला बनाया है धन्यवाद करती हूँ खुदा तुने मुझे तोडने वाला बनाया हाललुया थैंक यू जीसस क्राइस्ट धन्यवाद हो यश्वा धन्यवाद हो यश्वा धन्यवाद हो यश्वा मैं तुछ से बिंती क पर्मेशर वियवार तक पहुंचने नहीं देना यह सब काम पिता पर्मेशर तरहे हाथों में समर्पित करती हूँ और मैं विश्वास के साथ तुझे धन्यवाद करती हूँ कि शैतान का आत्मा लेकर आया हुआ इनसान अभी तो पर्मेशर चुप्पी लगा के बैठा है ले वो जखड दिया गया है उसके कारणा में जखड दिये गये है हललुया और मैं पर्मेशर पिता तुझे बिंती करती हूँ कि अभी इसके आगे तो और ज्यादा तेरे स्वर्गदुत उसके साथ बरताव करने वाले हैं थैंक यू थैंक यू लॉड थैंक यू जीसस क्राइ में जितने लोग शामिल थे सिर्फ सहबाद भी हो गये थे हां में हां मिलाया था वो साब के घुटनों के हडिया तोट गई है और वो टेक दिये गए है उनके घमेंट के ताकट तोट गई है और वो घुटने टेक दिये गए है हाललुया मेरा परमेश्वर मोडता है घुट ना सिखाता है हाललूया वो सब लोग घुटना टेक दिये है मेरे येश्यू के सामने मैं तुझे धन्यवाद करती हूं खुदा एक ही जटके में एक ही समय के आकरोमन में तेरे स्वर्गदूत ने बहुत ही बड़ा काम कर दिया थैंक यू फादर गॉड तेरे स्वर्गदू से जुकाई नहीं जाएगी हाललूया मेरे परमेश्वर ऐसी कोई घुटना नहीं है जो परमेश्वर पिता तेरे सामने जुकाया ना जा सके हाललूया मेरे परमेश्वर जो तू मेरी ताकत है तेरी प्रार्थना है जब मैं करती हूं तो घुटना तो टिकना है और कड़ी गर्दन तो तूटनी है, हललुया, मैं तुझे धन्यवाद करती हूँ, थैंक यू फादर, थैंक यू जीसस, ओर रिबा खालारा, सियान तुखंबर रखा, सेके रिदे रिखा, सियान तुरा, मेरे परमेश्वर, उनके आगे के समय का हवाला मुझे देते रहना, और मेरे परमेश्वर, मुझे बहुत ही मज़ा आता है, उनके साथ फाइट करने का, मुझे बहुत ही आनंद मिलता है, क्योंकि जितना वो ट्राइ करेंगे, उतना वो प्रभु येश्वर के सामने जुकाए जाएंगे, Hallelujah धन्यवाद करती हूँ खुदा वो मेरा loss नहीं है उनका loss है वो Hallelujah मेरे permission मेरा फाइदा है वो वो लोगों का काम मेरे लिए फाइदे का ठहरता है खुदा क्योंकि मुझे मौका मिलता है कि मैं उनको बता दू मुझे घुटना टिकाना आता है Hallelujah Thank you Jesus थाइंक यू होले स्पिरिट थाइंक यू मस्ट गॉड धन्यवाद करती हूँ परमेश्यर की मेरे अंदर से तेरा आत्मा तो बहुत पावर्फुल काम करने वाला है और मुझे बहुत मज़ा आएगा पिता तेरे पावर को काम करते हुए देखने के लिए मुझे बहुत द्रुष्टी करा दे कि शैतान हार गया और मैं जीत कई हूँ यह द्रुष्टी करा दे वो लोगों को जुकाने के बाद सच में मेरे खुदा मैं इतना अनंद करूँगी इतना अनंद करूँगी खुदा कि वो घुटने टेके और मेरे येश्यू मसी को ग्रहन कर लिए हाल मसी के नाम से मांगते हूं पिता सुना और कबूल कर पिता आमें आमें आमें